हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल पर फिर से एक नए वीडियो में। जी हाँ दोस्तों दोस्तों आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में पूरी तरह से जानकारी देने वाला हूं कि दिनेश लाल Nirahua जी और amrapali Dubey जी की एक नई भोजपुरी फिल्म की शूटिंग स्टार्ट कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि किस जगह पर शूटिंग स्टार्ट किया गया है। मैं आप लोगों को लोकेशन बताने वाला हूँ और इस इस वीडियो में जो है कि जानकारी देने वाला हूँ कि कौन सी फिल्म शूटिंग हो रही है, फिल्म का नाम भी बताने वाला हूँ और शूटिंग सेट से ढेर सारी तस्वीरें भी लेकर आया हूँ। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पे पहली बार हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर दीजिए। दोस्तों दिनेश लाल Nirahua जी और amrapali Dubey जी की एक नई भोजपुरी फिल्म की शूटिंग स्टार्ट कर दी गई है, जिस फिल्म का नाम जिस फिल्म का नाम मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, जो कि शूटिंग का लोकेशन है लोकेशन है लखनऊ। और लखनऊ में जो है कि nirahua आम्रपाली दुबे जी की फिल्म शूटिंग शुरू हो गई है, जिस फिल्म का नाम है चीख। और जो है कि चीख फिल्म की शूटिंग लखनऊ में स्टार्ट कर दी गई है। जानकारी के अनुसार मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं दोस्तों, इससे पहले जो है कि दिनेश लाल Nirahua जी बाराबंकी में अपनी भोजपुरी फिल्म की शूटिंग कर रहे थे, जिस फिल्म का नाम था पंचायत से आंगन। और उस फिल्म की शूटिंग कंप्लीट करने के बाद जो है कि लखनऊ में एक नई भोजपुरी फिल्म की शूटिंग स्टार्ट कर दिए हैं, जिस फिल्म का नाम है चीख। जी हाँ दोस्तों, शूटिंग सेट से मैं ढेर सारी तस्वीरें लेकर आया हूँ, जैसे कि मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। जैसा कि आप लोग तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं, दिनेश लाल Nirahua जी नाइट का सीन है, रात का सीन है। रात में जो है कि डायरेक्टर के साथ में बैठे हुए हैं और उनके साथ amrapali Dubey जी हैं। जैसा कि दोस्तों इस फिल्म के स्टार कास्ट में अभी तक मुझे जहां तक जानकारी मिली है, इस फिल्म के स्टार कास्ट में दिनेश लाल Nirahua जी के साथ में amrapali Dubey जी हैं, लेकिन और भी और भी कलाकार हैं, और भी स्टार कास्ट में और भी एक्टर हैं। तो दोस्तों जैसे ही मुझे जानकारी मिलेगी तो मैं आप लोगों को जानकारी देने की सबसे पहले कोशिश करूंगा। लेकिन आप लोग जैसा कि देख सकते हैं, शूटिंग सेट पर जो है कि दिनेश लाल Nirahua जी बैठे हुए हैं और amrapali Dubey जी हैं और फिल्म के जितने भी यूनिट हैं, यूनिट के लोग भी बैठे हुए हैं और फिल्म के डायरेक्टर प्रोड्यूसर सब लोग जो है कि उपस्थित हुए हैं, क्योंकि इस फिल्म की शूटिंग जो है कि हाल ही में शुरू किया गया है, यानी कि हाल ही में इस फिल्म की शूटिंग स्टार्ट कर दिया गया है, जो कि लखनऊ में। तो दोस्तों अभी तक मुझे करंट लोकेशन नहीं मिल पाया है, जैसे ही मुझे करंट लोकेशन मिलेगा तो मैं आप लोगों को जानकारी देने की कोशिश सबसे पहले करूंगा। लेकिन इतना पता है कि लखनऊ में जो है कि nirahua amrapali Dubey जी की नई भोजपुरी फिल्म की शूटिंग स्टार्ट कर दी गई है और वहां पर जो है कि पवन सिंह की भी कोई फिल्म लगी हुई है, फिल्म शूटिंग हो रही है और जो है कि बड़े जोरों शोरों से हो रही है। तो दोस्तों ये रही जानकारी दिनेश लाल Nirahua जी और amrapali Dubey जी की नई भोजपुरी फिल्म शूटिंग की। तो दोस्तों वैसे आप लोगों को कितना इंतज़ार रहेगा इस फिल्म को देखने के लिए, यानी कि ये जो फिल्म शूटिंग हो रहा है, आप लोग अगर नज़दीकी अगर लखनऊ में कोई भी रह रहे हैं, Nirahua जी के फ़ैन रह रहे हैं, तो उनसे जा कर के आप लोग करंट लोकेशन पता करके वहाँ पर जो निवास, वहाँ के जो निवासी हैं, आप लोग उनसे जो है कि जानकारी ले करके करंट लोकेशन आप लोग पता करिए, करंट लोकेशन पता करके उनसे जाकर के आप मुलाकात कर सकते हैं। दोस्तों दिनेश लाल Nirahua जी की शूटिंग अभी स्टार्ट हुई है, क्योंकि अभी हाल ही में शूटिंग स्टार्ट हुआ है, अभी काफ़ी दिनों तक जो है कि वहाँ पर शूटिंग चलेगा। माने तो 20, 25 या 30 दिन तक जो है कि लगातार वहाँ पर फिल्म की शूटिंग चलेगी। और दिनेश लाल Nirahua जी की फिल्म शूटिंग जब होती है तो आप लोगों को पता ही होगा कि 30-35 दिन या 30 दिन, 25-30 दिन जो है कि शूटिंग लगातार चलता रहता है। और शूटिंग कंप्लीट करने के बाद दिनेश लाल Nirahua जी सीधा यानी कि लखनऊ से सीधा जाएंगे मुंबई। मुंबई का भी कुछ सीन है, क्योंकि मुझे जहाँ तक जानकारी मिली है, मैं आप लोगों को जानकारी देने की कोशिश कर रहा हूँ। और वहाँ पर जो शूटिंग कर रहे हैं वहाँ पर जैसे कुछ सीन करेंगे, जैसे 10-15 दिन या 5-6 दिन 10 दिन जो भी करेंगे शूट, और वहाँ पर शूट करने के बाद जो है कि सीधा चले जाएंगे मुंबई। और मुंबई में शायद कुछ सीन का शूट भी होगा, क्योंकि मुंबई में भी बहुत बेस्ट बेस्ट लोकेशन है। लेकिन मानना पड़ेगा लखनऊ में बहुत ही ज़बरदस्त ज़बरदस्त लोकेशन है। जैसे कि बाराबंकी में जो है कि नहर के बगल में गाने की शूटिंग कर दी गई थी, नहर के बगल में शूट हो रहा था Nirahua के फिल्म के गाने की शूटिंग, जिस फिल्म का नाम था पंचायत से आंगन। और जो है कि पंचायत से आंगन जो फिल्म शूटिंग हो रहा था बहुत ही बड़ी फिल्म थी, यानी कि बहुत ही बड़ी फिल्म थी और बहुत ही बड़ी जो है कि आ, ये जब सिनेमा घरों में रिलीज होगा तो आप लोग देखिएगा इसका स्टोरी, इसकी कहानी कुछ अलग है, यानी कुछ हटकर है। जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा भोजपुरी फिल्मों में दिनेश लाल Nirahua जी की बहुत सारी फिल्में देखे होंगे आप लोग, लेकिन इस फिल्म में जो है कि कुछ हट करके कहानी है। और जैसे कि जैसा कि दोस्तों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, यह फिल्म जो शूटिंग हो रहा है जिस फिल्म का नाम है चीख, और जिस प्रकार इस फिल्म का नाम चीख है ठीक उसी प्रकार जो है कि शायद इसमें भी कुछ कुछ अलग नज़रिए में नज़र आएंगे दिनेश लाल Nirahua जी, क्योंकि उनकी जो भी फिल्म शूटिंग होती है कुछ ना कुछ अलग करने की कोशिश करते हैं। जैसे कि हे राम जी में आप लोगों ने देखा होगा कि उसमें कई प्रकार के कुर्ते पहने थे, यानी कि हर कलर के कुर्ते, सिर्फ पूरी फिल्म में जो है कि वो कुर्ता ही पहने नजर आए हैं, कुर्ता पहने और गले में एक माला, बड़ा सा माला। जब से दिनेश लाल Nirahua जी लोकसभा का चुनाव हारे हैं आजमगढ़ से, तब से लेकर के आज तक आज तक जो है कि उनकी तीसरी फिल्म स्टार्ट कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, पहली फिल्म थी हे राम जी और दूसरी फिल्म थी पंचायत से आंगन तक, और तीसरी फिल्म की शूटिंग जो होने जा रहा है उस फिल्म का नाम है चीख। और इस फिल्म में दिनेश लाल Nirahua जी के साथ में आम्रपाली दुबे जी नजर आने वाली हैं, क्योंकि दो दो फिल्में जो शूटिंग हुई थी उनमें आम्रपाली दुबे जी नहीं थी, नई नई हीरोइन थी। नई नई हीरोइनों के साथ में जो है कि दो फिल्म कर चुके हैं दिनेश लाल Nirahua जी, और तीसरी फिल्म जो होने जा रही है इसमें आम्रपाली दुबे जी नजर आने वाली हैं। शायद डायरेक्टर को भी ये बात ज़्यादा अच्छा लगा कि यह फिल्म, इस फिल्म में जो है कि आम्रपाली दुबे जी को होना चाहिए था, जिस फिल्म का नाम है चीख। और इस फिल्म की शूटिंग लखनऊ में स्टार्ट कर दी गई है। दोस्तों दोस्तों अगर हमारी जानकारी और यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिए, क्योंकि दोस्तों अगर यह जानकारी अपने दोस्तों तक आप लोग शेयर करोगे तो वो ज़रूर से ज़रूर जो है कि दिनेश लाल Nirahua जी से मिलने के लिए लखनऊ में ज़रूर जाएंगे। तो दोस्तों अगर आप लोग भी शूटिंग देखना चाहते हैं तो ज़रूर से ज़रूर जाइए। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि मैं आप लोगों के बीच ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो लेकर आता रहता हूं। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।